Namaskar Dosto, स्वागत है फिर आपका DVP Reviews पे। जैसे कि आप देख रहे हैं इस वीडियो जो हम Taste करने जा रहे हैं सनफीस्ट के dark fantasy chocolate shake with belgian chocolate को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट टाइम जो है मैं सनफीस्ट का ये dark fantasy chocolate shake जो है ड्रिंक करने जा रहा हूँ, पीने जा रहा हूँ। मुझे तो आइडिया भी नहीं थी कि जो सनफीस्ट जो है डार्क फैंटेसी में जो इनके चॉकलेट शेक वगैरह आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरह से जो है प्लास्टिक बॉटल में जो आपको ये शेक देखने मिल जाता है। वेजिटेरियन जो यहाँ पे आपको शेक जो है देखने मिल जाता है, मिल्क शेक है यहाँ पे इन्होंने लिखा है। साथ ही में जो है यहाँ पे इसका नेट कंटेंट आपको जो है देखने मिल जाएगा जो है अराउंड 300 ml। बात करते हैं इसके प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग जो यहाँ पे इन्होंने नीचे की तरफ दी है जो है अराउंड सेवेंटी फाइव रुपीज़। तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से थोड़ा सा ही एक्सपेंसिव लगा। बेल्जियन चॉकलेट है, लेकिन उसके बारे में आपको आगे बता तो आपको लगेगा कि बेल्जियन चॉकलेट के हिसाब से इसकी प्राइसिंग ठीक है, लेकिन कितने परसेंट ऐड किए वो आपको आगे, आगे जो है इंस्टेंटली बता देता हूँ। बात करते हैं इसके Ingredients की, तो ये रहे इसके सारे Ingredients. और अगर यहाँ पे बात करूँ बेल्जियन चॉकलेट की, तो आपको यहाँ पे जो है बेल्जियन चॉकलेट देखने मिलता है 0.1%, मतलब इतना सा ही इन्होंने जो है बेल्जियन चॉकलेट ऐड किया। और बाकी सारे जो है एकदम यूजुअल जो है शेक जो आते हैं, मिल्क शेक, चॉकलेट शेक, उनमें जो Ingredients होते हैं वो सारे यूजुअल Ingredients जो यहाँ पे इन्होंने ऐड किए, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसमें नहीं है। बस नाम का बेल्जियन चॉकलेट एक तरह से मैं कहूँगा 0.1% के हिसाब से इन्होंने ऐड किया है। यहाँ पे न्यूट्रिशन फैक्ट्स है एज पर 100 ml और इसका जो नेट कंटेंट है ये 300 ml है। तो आप जो एक अंदाजा लगा सकते हो कि आपको जो पर 300 ml जो है कितने न्यूट्रिएंट्स जो है इस चॉकलेट शेक से जो है मिलने वाले हैं। बात करते हैं इसके manufacturing date and best before की, तो अगेन यहाँ पे जो है जहाँ पे प्राइसिंग देखी थी वहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है। तो इसकी जो शेल्फ लाइफ है फ्रॉम डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग वो जो है 9 मंथ्स है। अगेन आपको जो इसे रेफ्रिजरेटर में रखना है, कूल एंड ड्राई प्लेस में रखना है, अवॉइड फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। और एक वार्निंग दी है, refrigerate after opening and consume within 5 days, मतलब एक बार आपने ओपन कर लिया तो इसे जो है 5 दिन के अंदर जो है पी लेना है, फ्रिज में रख के रखते, ठीक है। तो आपको इसे वेट नहीं करना है 9 मंथ्स का वगैरह। फिर जो बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की, तो इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो वाया आईटीसी जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है पंजाब में, और marketed by again ITC India limited है। साथ ही में यहाँ पे इनका लाइसेंस नंबर FSSAI का, और यहाँ पे इन्होंने बताया do not buy puffed और लीक बॉटल, और if cap seal is broken segregate and dispose, help recycling वगैरह। PET bottles are recyclable bottle है ये इनकी। साथ ही में जो है यहाँ पे कुछ और चीज़ें बताई है, taste great when serve chill, जैसे कि ये चिल्ड बॉटल है, ठंडी बॉटल है। साथ ही में जो शेक वेल बिफोर यूज़, इस तरह से शेक कर लेना है। And what's more, ITC's wow initiative focuses on promoting collection and recycling of solid waste वगैरह, ये सब इन्होंने चीज़ें लिखी है उनके इनिशिएटिव के वगैरह बारे में। और यहाँ पे और लिखा है mood down, turn it around, okay, want to feel this recharge, finish this bottle first, okay. तो इस तरह से यहाँ पे इन्होंने बताया है। It's thick, it's creamy, it's got calcium and protein, it has no added preservatives. तो चलिए इसे जो है पी लेते हैं। कुछ क्वेश्चन क्वेरीज होंगे प्रोडक्ट के बारे में तो आप जो इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इनका ये पीओ बॉक्स एड्रेस है, इनका ये जो है मेल आईडी और इनका जो है टोल फ्री नंबर है। यहाँ पे लिखा है कमर्शियल क्वालिटी ये क्या लिखा है वो समझ नहीं आ रहा है। ठीक है, आईटीसी का लोगो है यहाँ पे। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं और Taste कर लेते हैं। शेक तो हमने कर लिया है अच्छे से, और शेक कर लेते हैं यहाँ से, देखते हैं हम। यस, तो शेक बहुत कर लिया है, बस हो गया। और अब यहाँ पे इसे जो हम तो डायरेक्टली है आ, हमारा ये शेक, कुछ यहाँ पे सील वगैरह जो देखने नहीं मिलता है। ओके, थिक है, क्रीमी है, यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छा खासा। और अच्छी खासी जो है मुझे स्मेल आ रही है चॉकलेट वाली से ओपन करने के बाद। Taste में देखता हूँ कि बेल्जियन चॉकलेट की Taste जो इसमें से कितनी आती है। अभी तो मुझे ऐसे कुछ एज सच बेल्जियन चॉकलेट वाला कुछ यहाँ पे जो है Taste वगैरह तो है देखने नहीं मिल रहा है, मतलब स्मेल वगैरह ऐसा कुछ। लेकिन जो है जैसे इसे मैं पीऊँगा मुझे एक तरह से जो है पता लग जाएगा कि इसके अंदर जो है क्या बेल्जियन चॉकलेट का जो है माल मसाला इन्होंने ऐड किया है एक तरह से। तो चलिए मैं जो इसे अभी ड्रिंक करता हूँ। तो बहुत टेस्टी है मैं कहूँगा, ठीक है, क्रीमी है डेफिनेटली। और अगर बात करें बेल्जियन चॉकलेट की, तो बेल्जियन चॉकलेट वाली Taste जो है मैं कहूँगा ऑलमोस्ट ना के बराबर इसमें। आ, मैंने इससे पहले जो है बेल्जियन चॉकलेट वाली जो है आइसक्रीम खाई है बहुत सारी, और उसमें मुझे और चॉकलेट बार भी खाई है बेल्जियन चॉकलेट वाली फ्लेवर की, तो उसकी जो एक Taste जो होती है बेल्जियन चॉकलेट की थोड़ी हटके होती है, तो वैसे टाइप की Taste इसमें नहीं। इसमें मैं कहूँगा एकदम एक एवरेज जो चॉकलेट शेक होता है, मिल्क शेक होता है, मिल्क चॉकलेट शेक, वो वाली Taste जो है आपको इसमें जो है देखने मिलती है। उसके अलावा जो आपको इसमें कुछ ऐसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ बेल्जियन चॉकलेट वाली जो Taste होनी चाहिए वो ऐसे इसमें जो आपको कुछ देखने जो है नहीं मिलती। तो वो आप बात जो आपको ध्यान रखनी है। तो आप स्पेशली अगर बेल्जियन चॉकलेट Taste करने के लिए अगर ये ये शेक खरीद रहे हो तो मैं आपको रेकमेंड नहीं करूँगा। उससे अच्छा जो है बेल्जियन चॉकलेट वाली जो आप मैग्नम वाली आइसक्रीम हो गई या फिर कुछ ब्रांड है चॉकलेट बार बनाने वाले, उस, उसमें जो है जेन्युइन बेल्जियन चॉकलेट होती है, और इसमें भी होगी मुझे पता नहीं, लेकिन जो मात्रा है, जो कंटेंट इन्होंने इसमें ऐड किया वो बहुत कम है, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट है सिर्फ, जबकि यहाँ पे ये प्रमोट कर रहे हैं बेल्जियन चॉकलेट इसके साथ, तो उस हिसाब से इसमें उतनी Taste नहीं है, लेकिन ये डेफिनेटली टेस्टी है, ठीक है। और जिस तरह से चॉकलेट शेक होनी चाहिए प्राइसिंग के हिसाब से जो है अच्छी चॉकलेट शेक है। अगर ये बेल्जियन चॉकलेट भी ना ही लिखते हैं तो भी जो है मुझे ये इसकी Taste जो अच्छी लगती, बस थोड़ा सा एक्सपेंसिव लगता है, लेकिन जो Taste डेफिनेटली अच्छी है। लेकिन बेल्जियन चॉकलेट वाली कुछ जो है एक्सपेक्टेशन जो है इसमें से मत रखिए। तो ये हमारा वीडियो इस सनफीस्ट के dark fantasy chocolate shake with 0.01% Belgian chocolate. तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, सबसे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।